जय हिंद, नमस्कार मेरे शेर सैन्यों, लाडो लाडलियों, जितने भी बच्चे जो SSC GD का इंतजार कर रहे हैं कि फिजिकल की Cut Off कब आएगी और कितने नंबर पर जाएगी, जैसे आंसर किया ये आप सबके मन में एक चीज़ ये बहुत बड़ी क्यूरियोसिटी पैदा कर रही है कि सर Cut Off कितनी जाएगी, फिजिकल की कितनी जाएगी। फिजिकल के एनालाइज आपने खूब देखे होंगे, लेकिन इस वीडियो में मैं आपको स्पेशली गुजरात वाले जितने भी बच्चे हैं जो इस वीडियो को देख रहे हैं उन सभी को बता दूं, मैं सिर्फ फिजिकली नहीं मेडिकल और फाइनल मेरिट आपकी कितने नंबर तक जा सकती है पूरे के पूरे आंकड़े खोलूंगा। साथ ही आप सबके लिए एक बहुत विशेष जानकारी है कि जिस बच्चे को जैसे अभी आंकड़े आप देख लोगे या आपको खुद को लगता है कि मेरा नंबर आ जाएगा, उन बच्चों के लिए 1 मार्च से मेडिकल बैच शुरू हो रहे हैं, तो आप अपना संपूर्ण मेडिकल करा सकते हैं। नीचे दिए गए नंबर पे पूरी जानकारी मिल जाएगी आपको, मॉर्निंग में आप कॉल कर सकते हैं, दिन में पूरे दिन। उसके अलावा अगर आप Physical Batch में आते हैं हमारे पास में तैयारी करने के लिए, तो आपका मेडिकल बिल्कुल निःशुल्क हो जाएगा। ठीक है लाडलो, अब बात करते हैं कि गुजरात से इस बार फिजिकली Cut Off कितनी जा सकती है और फाइनल मेरिट कितनी जा सकती है। दोनों पे हम बात करेंगे, ना कि केवल Physical Batch पे, ना केवल Physical Cut Off पे। तो देखिए लाडलो, गुजरात से पिछली बार 2021 में जो फिजिकल के लिए Cut Off गई थी वो गई थी 39 हाईएस्ट जनरल कैटेगरी बॉयज, और जो लोवेस्ट गई थी वो गई थी 32 एसटी कैटेगरी गर्ल। ठीक है, यानी लड़कियों की जो एसटी कैटेगरी थी उसकी थी 32। इसके बीच में जैसे ओबीसी, एससी, एसटी सारी और कैटेगरियां भी आ गई। तो सर इस बार क्या अनुमान लगता है कि कितने नंबर पर जा सकती है? तो देखिए इस बार जिस भी बच्चे के अगर वो गुजरात से है और उसके अगर 60 नंबर है, अगर वो लड़का है उसके 60 नंबर या 60 से ऊपर नंबर है तो फिजिकल के लिए क्वालिफाई होने के पूरे चांस है। और अगर वो लड़की है और उसके 56 नंबर से ऊपर है तो वो क्वालिफाई कर जाएगी फिजिकल के लिए। अब बात करते हैं कि सर मेडिकल में कितने नंबर तक जा सकता है, मेडिकल Cut Off कितने नंबर तक जा सकती है। तो मैं आपको बता दूं, अगर आपके 65 नंबर है तो आप मेडिकल भी क्वालिफाई कर जाओगे, और अगर लड़कियों में ऐसा है तो आप 60 नंबर वाली जो गर्ल्स है वो भी मेडिकल के लिए तो क्वालिफाई हो जाएगी। कहने का मतलब है कि जिस बच्चे के गुजरात से जनरल कैटेगरी से 65 नंबर से ऊपर जिस भी बच्चे के नंबर आ रहे हैं वो फिजिकल की तैयारी तो 101% करना ही करना है, और मेडिकल में भी उसको मौका मिलेगा। अब डिपेंड करेगा कि फाइनल मेरिट में उसका नाम आएगा कि नहीं आएगा, वो तो उस लिस्ट पे डिपेंड करेगा, ठीक है, लेकिन इतने क्वालिफाई 100% करेगा। अब बात करते हैं अगले कि फाइनल सिलेक्शन कहां तक हो सकता है। तो मैं आपको बताऊं, पिछली बार जो फाइनल सिलेक्शन हुआ था वो जो मेडिकल की Cut Off आई थी गुजरात से, उस परसेंटेज पे ही फाइनल सिलेक्शन हो गया था, उससे थोड़ा सा ऊपर बढ़ा था। यानी जो एससी एसटी वाले बच्चे हैं उनका तो उसी पे हो गया था, जो जनरल कैटेगरी से है या ओबीसी से उनकी बढ़ी थी। तो कितनी बढ़ सकती है तो मैं आपको बता दूं, अगर मेरे से ये पूछेगा सर श्योर सिलेक्शन कि हाँ 100% हमारा सिलेक्शन हो जाएगा, तो वो नंबर मैं आपको दूंगा 80। यानी जिस बच्चे के 50% अंक है जिस बच्चे के 50% अंक है और अगर वो जनरल कैटेगरी से है, इसका मतलब है कि उसके पूरे पूरे चांसेस है फाइनल सिलेक्शन होने के या फाइनली सेलेक्ट होने के। ठीक है लाडलो, 100% चांस है कि वो फाइनली सिलेक्ट हो जाएगा। तो अगर आपके 80 नंबर है तो आपके पूरे पूरे चांस है, 80 से अगर ऊपर है या 80 से थोड़े बहुत नीचे है तो भी चांस बनते हैं, लेकिन 80 से ऊपर है फिर तो कोई बात ही नहीं, फिर तो कोई टेंशन लेने वाली बात ही नहीं, फिर तो आपका काम पक्का बन जाएगा लाडो। ठीक है, अब आपको कमेंट में अपने सारे नंबर भी लिखने के आपके कितने नंबर आ रहे हैं, और आपका कोई भी क्वेश्चन है लाडलो, गुजरात से जो भी बच्चा है फ़िज़िकल बैच में अगर आपको आना है तो अभी अकेडमी में बैच चल रहा है फिजिकल का भी, और मेडिकल कराने के लिए आना है तो वो बैच भी 1 मार्च से शुरू हो जाएगा। ठीक है लाडलो, जय हिंद, जय भारत।